Hello children, today we will learn about the verb. The verb. Verb is very important in any sentence. Definition is a verb is a word that tells something about a person or a thing. जो कुछ बताता है पर्सन और थिंग के बारे में। अब verb is a doing word, एक क्रियाशील कार्य करने वाला शब्द है। जो भी हम कार्य करते हैं उसको हम वर्ड वर्ब क्रिया शब्द उसमें इस्तेमाल होता है। हम अभी सीख रहे हैं, हम अभी द वर्ब क्रिया के बारे में सीख रहे हैं, तो जो हम सीख रहे हैं वह क्या है? क्रिया है, क्रिया शब्द है। तो जिस शब्द से किसी कार्य का करना या होना पाया जाता है उसे वर्ब कहते हैं, और वर्ब के बिना कोई सेंटेंस बनाना असंभव है। काइंड्स ऑफ वर्ब। अब वर्ब्स के कई प्रकार होते हैं। क्रिया जो होती है इंट्रांसिटिव वर्ब हो, हो सकती है, ट्रांसिटिव वर्ब हो सकती है, लिंकिंग वर्ब हो सकती है, ऑक्सिलरी वर्ब हो सकती है। अब इंट्रांसिटिव वर्ब क्या होती है? अकर्मक क्रिया। ट्रांसिटिव वर्ब क्या होती है? सकर्मक क्रिया। लिंकिंग वर्ब क्या होती है? संयोजक क्रिया। ऑक्सिलरी वर्ब क्या होती है? सहायक क्रिया। अकर्मक, कर्म मतलब ऑब्जेक्ट, कर्म पर प्रभाव पड़ना, अकर्मक जिसपे कर्म का प्रभाव ना हो उसे इंट्रांसिटिव वर्ब कहते हैं। जैसे हम यहाँ पर देखेंगे प्रमोद गोज, एस वी लिखा हुआ है, एस मने होता है सब्जेक्ट और वी मने होता है वर्ब, और ओ जहां पर लिखा होगा वहां पर होगा ऑब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट है यहाँ पर प्रमोद, कर्ता, गोज जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर ऑब्जेक्ट की आवश्यकता नहीं है, है हो रही है, तो इस वर्ब जो ये वर्ब है गोज, ये हो गई इंट्रांसिटिव वर्ब। इसे ऑब्जेक्ट की का, की आवश्यकता नहीं है। सारा जो वर्ब का प्रभाव है वो किस पर पड़ रहा है? कर्ता पर। कर्ता के ऊपर ही यह वाक्य समाप्त हो जा रहा है, तो यह इंट्रांसिटिव वर्ब होगी। जैसे द डॉग बार्क्स, यहाँ पर डॉग जो है वो भौंक रहा है, ठीक है, काम हो रहा है भौंकने का, क्रिया क्या हो रही है यहाँ पर? भौंकने का। अब यहाँ पर आ, सारा का सारा जो वाक्य का आ, है वह कर्ता के ऊपर है, सब्जेक्ट के ऊपर, ठीक है, इसमें ऑब्जेक्ट की आवश्यकता नहीं है। तो ये वर्ब जो है वो इंट्रांसिटिव वर्ब हो गई। जहां पर ऑब्जेक्ट की आवश्यकता ना हो उसमें इंट्रांसिटिव वर्ब, उसको इंट्रांसिटिव वर्ब कहते हैं। अब ऑब्जेक्ट क्या है? जैसे अमित रीड्स अ बुक, ये ऑब्जेक्ट हो गया। अमित किताब पढ़ता है। अब इन एक किताब पढ़ता है तो अमित जो है वो सब्जेक्ट है, ठीक है। रीड्स बुक, अब रीड्स का प्रभाव सब्जेक्ट पर ना होकर, कर्ता पर ना होकर किस पर पड़ रहा है यहाँ पर? बुक पर।
ठीक है? तो ये हो गई ट्रांसिटिव verb. जिस जिस verb को ऑब्जेक्ट की आवश्यकता हो, उसको ट्रांसिटिव verb कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्रांसिटिव verb. सकर्मक क्रिया। सकर्मक माने कर्म के साथ वाली क्रिया, जिसको कर्म की आवश्यकता हो। The cat kills a rat. अब किल्स जो है वो क्रिया है है ना? बिल्ली चूहे को मारती है, हो गया। तो अब यहाँ पर अगर चूहा ना लिखें तो यह अधूरा verb हो जाएगा, इसको ऑब्जेक्ट की आवश्यकता है। इसमें मेन जो है ऑब्जेक्ट है, ना कि सब्जेक्ट। ठीक है, ऑब्जेक्ट पर प्रभाव पड़ रहा है किसका? मेन verb का। तो the cat kills what, ये अधूरा वाक्य। अगर हम बोलेंगे बिल्ली मारती है, क्या मारती है? जब हम पूरा वाक्य जब करेंगे ए रैट, तब ये वाक्य पूरा हुआ, ये सेंटेंस। तो ऑब्जेक्ट की जहाँ पर आवश्यकता हो रही है verb को, तो वो हो गया ट्रांसिटिव verb. अब इसमें लिंकिंग verb, थर्ड हमने पढ़ा लिंकिंग verb, तो एम, आर, इज, वॉज, ये सब लिंकिंग वर्ब्स हैं। I am a student, you are a player, he is a tailor, she was a singer. ठीक है, तो ये लिंकिंग verb, लिंकिंग verb इस तरह से इस्तेमाल होती हैं। अब यहाँ पर है Manish gave me a pen, Manish ने मुझको पेन दिया। इसमें देखो दो ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, मी भी ऑब्जेक्ट है और पेन भी ऑब्जेक्ट है, और क्रिया क्या है? गेव और मनीष, मनीष ने मुझे पेन दिया, है ना। तो दिया जो है वो verb है, उसके इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट वो होते हैं जैसे मनीष ने पेन दिया, ये मेन काम उसका क्या है? पेन देने का है। किसको पेन दे रहा है वो? मी को। तो ये हो गया <clears throat> इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट में अक्सर हमेशा जो निर्जीव वस्तुएँ, नॉन लिविंग थिंग्स आती हैं, और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट में हमेशा अक्सर, हमेशा और कभी कभी नहीं भी होता, लेकिन अक्सर जो होता है लिविंग थिंग ही आती है। ठीक है, ये ध्यान देना है। जैसे Sita sent him a letter, इसमें लेटर जो है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया या इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। सीता यहाँ पर सब्जेक्ट है, कर्ता क्या कर रही है सीता, जो काम कर रहा है वाक्य में वो सब्जेक्ट हो गया। अब verb सेंट को ऑब्जेक्ट की आवश्यकता है, लेकिन दो ऑब्जेक्ट हैं, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। लेटर देना है उसको, ठीक है, उसको लेटर भेजती है।
है ना? भेजा, भेजती है नहीं, भेजा। उसने, सीता ने उसको एक पत्र भेजा। ठीक हो गया? तो ये हो गए indirect object and direct object. D O D O लिखा है तो I D माने इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और डी ओ माने डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। एल वी लिखा था यहाँ पर, कहीं पर अगर लिखा होगा तो लिंकिंग verb होगा। अब जैसे यहाँ पर है श्याम इज रीडिंग बुक, हमने इसको अभी क्या पढ़ा था? लिंकिंग verb पढ़ा था, लेकिन अब इसके साथ फुल verb का भी इस्तेमाल हुआ है। जहां पर फुल verb के साथ verb का इस्तेमाल होगा वह बन जाएगी ऑक्सिलरी verb. अब यहाँ पर इज जो है वो ऑक्सिलरी verb है, जो हमने फोर्थ पार्ट पढ़ा था ऑक्सिलरी verb, सहायक क्रिया। ठीक है, अब ऑक्सिलरी verbs जो हैं उस, उसको हमने दो, दो, हम दो भागों में बांटते हैं, प्राइमरी ऑक्सिलरीज और सेकंड होता है जो होता है वो होता है मॉडल ऑक्सिलरीज। ठीक है, अब प्राइमरी ऑक्सिलरीज में जो फॉर्म्स होती हैं जिनसे कि प्राइमरी ऑक्सिलरी बनती हैं वो है बी, हैव, डू. बी में इज एम आर आता है, इज एम आर, इज है, एम हूं, आर है, प्लूरल वर्ड हो गया आर। और हैव, हैव, हैड और हैज इसका इस्तेमाल होता है, और डू, डू, डिड. तो अब हम कैसे बनाए, बनाए हैं यहाँ पर देखो, जैसे श्याम इज रीडिंग बुक। अब यहाँ पर जो इज है वो ऑक्सिलरी verb हो गई क्योंकि फुल verb रीडिंग है। श्याम किताब पढ़ता, पढ़ रहा है, <clears throat> पढ़ रहा है। तो यहाँ पर टेंस का भी हमें ज्ञान हो रहा है, ये कंटिन्यूअस टेंस बनाने के लिए यहाँ पर इसका इस्तेमाल हुआ है और आईएनजी फॉर्म लगा है। शी वॉज स्लीपिंग देयर, वो वह वहां सो रही थी, वॉज थी, तो स्लीपिंग, तो यहाँ पर ये क्या हो गया ऑक्सिलरी verb, क्योंकि मेन verb जो है वो सोने का काम हो रहा है, सोने का काम हो रहा है, लेकिन ये पास्ट टेंस है, वो टेंस को दर्शा रहा है, पास्ट टेंस है, तो यहाँ पर वॉज जो है वो ऑक्सिलरी verb हो गई। अब यहाँ पर जैसे है, अ, हमने दूसरी फॉर्म देखी थी हैव और has, had, have, has, had, Brijesh has helped me. अब जब ये होता है परफेक्ट टेंस में यूज होता है इसका, ये हमने पहले वीडियो में हैज, हैव, हैड का इस्तेमाल सेंटेंस में कैसे करते हैं ये अच्छी तरह से पढ़ा है, इसको आप देख सकते हैं। तो ब्रिजेश हैज हेल्प्ड मी, तो देखो हेल्प्ड ये, अ, verb की थर्ड फॉर्म होती है, जब हम परफेक्ट टेंस बनाते हैं और ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, इसलिए हैज़ का इस्तेमाल हो रहा है। तो है ना? और यहाँ पर ही हैड स्लेप्ट ये पास्ट परफेक्ट टेंस है। इसमें थर्ड फॉर्म ही इस्तेमाल होती है, लेकिन यहाँ पर हैज़ की जगह पास्ट में हैड का इस्तेमाल होगा। ठीक है? तो ये मेन verb क्या है यहाँ पर? जो है, जो फुल verb है वो स्लेप्ट है ना? लेकिन उसके साथ जो हेल्पिंग verb है वो हैड है तो ये ऑक्सिलरी verb हो गई। हैज़ और हैड जो है ऑक्सिलरी वर्ब्स हो गई। You do not go there अब यहाँ पर देखो नॉट ये नेगेटिव सेंटेंस भी है और यहाँ पर डू का इस्तेमाल हुआ है। अब ये नेगेटिव है तो जो मेन verb है गो जो सहायक, जो फुल verb है फुल verb के साथ जो सहायक verb do लगी है, उसके बीच में नॉट लगेगा। तो यहाँ पर डू जो है वो ऑक्सिलरी verb हो गई। Did you like fan अब देखो like did you like fan ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो गया और ये पास्ट का सेंटेंस है ना तो did did you like fan तो इस प्रकार से हमने ये देखा जो सेंटेंस वन और टू है is was Shyam is reading book she was sleeping there मैं इस और वॉज़ का यूज़ फुल verb के साथ कंटिन्यूअस टेंस बनाने के लिए प्रयोग हुआ है, ठीक है? और थ्री और four sentence Brijesh has helped me he had slept इसमें हैज़ और हैड का प्रयोग परफेक्ट टेंस बनाने के लिए हुआ है। और जो फाइव और सिक्स सेंटेंस है you do not go there did you like fan इसमें डू और डिड का प्रयोग negative sentence and interrogative sentence बनाने के लिए प्रयोग हुआ है। तो ये जो है, वो हो गए ऑक्सिलरी प्राइमरी ऑक्सिलरीज हो गए। अब दूसरा आता है मॉडल ऑक्सिलरीज मॉडल ऑक्सिलरीज में आता है shall will can may must dare should कई और वर्ड हैं। उसको हम डिटेल में नेक्स्ट अभी पढ़ेंगे इसके बाद। I shall go there अब शैल जो वर्ड है, ये क्या है? मॉडल ऑक्सिलरी क्या होती है? ये जो verb के साथ लगकर कार्य की करने की विधि बताती है। कार्य करने का ढंग, कार्य करने का ढंग बताती हैं ये शब्द। तो इनको मॉडल एक्सिलरीज कहती हैं। कैसे कार्य हो रहा है? जैसे कैन है, वो कर सकता है, उस काम को कर सकता है। He can do this work वह इस कार्य को कर सकता है। She will do it वह इसको कर करेगी, कर लेगी, है ना? तो कर लेगी तो यहाँ पर देखो will shall can say उस वाक्य के करने के ढंग, कार्य करने की विधि पता चल रही है। तो इनको बोलते हैं मॉडल एक्सिलरीज मॉडल एक्सिलरीज तो इस प्रकार से हमने पढ़ा verb और verb में हमने kinds of verb intransitive verb Transitive verb linking verb auxiliary verbs auxiliary verbs के दो पार्ट्स होते हैं प्राइमरी ऑक्सिलरीज और मॉडल ऑक्सिलरीज अब हम डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में जो ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं उसको डिटेल में प्राइमरी ऑक्सिलरी और मॉडल ऑक्सिलरीज को हम पढ़ेंगे। तो ये हमारा वीडियो जो लेसन है यहाँ पर पूरा हुआ।